मुझे कैसे याद किया एक महत्पूर्ण जिम्मेदारी संपने के लिए तुम्हें भरत यूनिवरसिटी एलेक्शन में खड़ा करना है तुम्हें मालू है न उनिवरसिटी में क्यार नारे लगे थे अफसल हम शर्मिंदा हैं तेरे कातिर विंदा है भाले राओ जी कह रहे थे कि हिंदु तुम्हें खत्रे में अगर हम इस देश से निकाले गए तो क्या कोई दूसरा हिंदु देश है जहां हम जाके रह सकेंगे अफिन टोल्ड के भरत तुम्हारे अगेंस्ट एलेक्शिन्स में खड़ा हो रहा है जानता हूं तुम लोगों की शैतानी दिमाग में क्या चल रहा है तुम यहां एक हिंदू राष्ट्र बनाना चाहते हो जहां सिर्फ हिंदू रह सकेंगे जब एक मुसल्मान खुद को फक्र से मुसल्मान बोल सकता है तो पर एक हिंदू खुद को हिंदू बोलता है घर से तब साले तुम सब बधन में आख क्यों राष्ट्व जाति है यह से कुलिजम का जंडा लेकर खड़े हो जाती हो तुम दोनों दोस्तों ने एक-दूसरे क रहता है तू मेरे अंग पे सजता है तू मेरे अंग पे सजता है तू मेरा वस्कित्व है हिंदुत्व है हिंदुत्व है हिंदुत्व है ये तेरे बच्पन का दोस नहीं बच्पन का दुश्मन है रोकना पड़ेगा हजूर रोकना पड़ेगा हर योग में धर्म और अधर्म के बीच लड़ाई हुई है तुम्हारे जीवन में तुम आभारत होनी ही थी आर्टिकल 370 को इंडियन कॉंस्टिटूशन से हटाया जाना जाओ इस मुल्क को आखराद असा क्या देख लिया तुमने कश्मीर में जो इतना बड़ा शौक लग गया तुम्हें जिन लोगों से तुम गले मिल रहे थे देवा डेंजरूस पीपल समीर वो टेरिरिजम को बढ़ावा देते हैं हमारी कौम प्रताड़त है ये कह कह कर तुम और तुम्हारे जैसे कितने लड़के हम जैसी हिंदू लड़कियों को भढ़काते हैं हो जाने दो टुकड़े इस देश के पह जाने दो घुर से पत्थर बजा दूँगा लेकिन अपनी कौम का सम्मान वापिस लाकि रहूंगा सुना तो मैंने भी यह है कि तुम लोग सारी दुनिया में इसलाम पहलाना चाहते हैं कोई और धर्म रहने नहीं परोगे जो भी इस देश के टुकड़े करना चाहेगा हम उनके टुकड़े कर देंगे हिंदू तो जब जागे रहना उसके आंदी में तमारे सारे काले मनसुमों के परकच्चे उल गाएंगे देख मुझे डर है कुछ बहुत बुरा हमार हिंदू अब वो हिंदू नहीं रहा जो हुआ करता था पंडित का बेटा हूँ लेकिन लाठी चालाना जानता हूँ जाए शुरी रहा